So hello guys, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग सभी सेफ होंगे। तो आज की इस वीडियो में एक छोटा कॉन्सेप्ट लेकर आया हूं मैं, LIMITING FACTOR, जिसे Key factor भी बोला जाता है। जैसा आप देख रहे हो मेरी लास्ट वीडियो जो है छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट लेकर आ ही रहा हूं मैं, और बहुत ही कम टाइम में। देखो इन सब वीडियो का लाने का मोटिव मेरा ये है कि आपके जो सारे कॉन्सेप्ट है ना वो क्लियर हो जाएं, यानी कि एक छोटे से टाइम में छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएं। होता ये है कि हम जिसमें थ्योरी या फिर प्रैक्टिकल दोनों ही, जैसे मैं Cost accounting की बात करूं तो एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें theory as well as practical को प्रेफरेंस दी जाती है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, एग्ज़ाम से पहले हमने ये सुना है कि 4 बार रिवीजन कर लो, 6 बार रिवीजन कर लो, ठीक है, कर लिया जी। तो हम उस सर्कल में ना सिर्फ प्रैक्टिकल्स की रिवीजन करते रहते हैं, और कुछ स्टूडेंट्स हैं जो कि थ्योरी भी करते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ देखा जाए तो प्रैक्टिकल्स की रिवीजन होती रहती है, थ्योरी हमारा धरा का धरा ही रह जाता है। तो, तो मेरी बस छोटी सी कोशिश यही है कि कम से कम टाइम में आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा एडवांटेज मिल सके मेरी तरफ से, ठीक है। तो गाइज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना, और अगर आप चाहते हो कि किसी कॉन्सेप्ट पर मैं वीडियो बनाऊं तो कमेंट में आप लोग ज़रूर मुझे मेंशन कर देना। तो गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग को ये बता दूं कि जो ये नोट्स हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बनाए हुए हैं, जिससे कि हर एक चीज़ क्लियर हो जाए, और कुछ पॉइंट्स ऐसे इंटरेस्टिंग डाल रखे हैं मैंने कि आपको बोरियत फील ना हो, ठीक है। तो बड़े ध्यान से समझना और वीडियो को पूरी देखना, और मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आपको पढ़ना है और एग्जाम में किस तरीके से आंसर को लिखना है। ऑलराइट, चलिए बढ़ते हैं आगे। We have already studied that product having more contribution is more profitable. बिल्कुल सही कहा कि लास्ट की वीडियो में हमने ये पढ़ा कि जिसका Contribution ज़्यादा होता है वो प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल होता है। ये आप लोगों को समझ में आ गया है, I know that with example के थ्रू मैंने समझाया था, ठीक है जी। लेकिन एक बात बताओ, अगर कोई इनपुट फैक्टर की लिमिटेशन हो तो क्या होगा? देखो यहाँ पर पूछा भी है, however when there is a limitation of any input factor. Sir पहले आप हमें ये बता दो कि इनपुट फैक्टर होता क्या है। <laughs> इनपुट फैक्टर होता क्या है? इनपुट फैक्टर ये होते हैं, जैसे कि मटेरियल हो गया, लेबर हो गया, ओवरहेड हो गया। जो भी आप फाइनल प्रोडक्ट को बनाने के लिए इनपुट का यूज़ करते हैं वो सारे रिसोर्सेज क्या हो गए हमारे, इनपुट फैक्टर हो गए। अब बात की गई है कि इनपुट फैक्टर लिमिटेशन हो यूज़ करने की, तो आप किस तरीके से ये फाइंड आउट करेंगे कि ये प्रोडक्ट प्रॉफिटेबल है या नहीं है। तो इस LIMITING FACTOR ने ना ये कहना चाहा है कि सिर्फ Contribution निकालने से काम नहीं चलेगा कि आपने Contribution निकाल लिया किसी प्रोडक्ट का, Contribution जिसका ज़्यादा हुआ वही प्रॉफिटेबल होगा। LIMITING FACTOR ने आकर यहाँ पर बीच में क्या दी है, अड़ंगी लगाई है, ठीक। क्या करो जी, LIMITING FACTOR पर भी काम करो।
तो देखो किस तरीके से हमें काम करना है ये समझते हैं। <laughs> भाई समझे आप? चलो आगे बढ़ो। होता क्या है एक्चुअली में, when there is a limitation of any input factor, अगर कुछ लिमिटेशन है क्या होगा, देन प्रॉफिटेबिलिटी जो है, then profitability of the product can not simply be determined by finding out the contribution of the unit. मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया कि अगर कोई इनपुट फैक्टर की लिमिटेशन है तो आपको प्रॉफिटेबिलिटी में, प्रॉफिटेबिलिटी को पता करने के लिए सिर्फ CONTRIBUTION निकालने से ही काम नहीं चलेगा। अच्छा, फिर क्या करना होगा जी, बताओ ज़रा। चलिए देखते हैं। वो फैक्टर देखना होगा जो लिमिटेड होगा सबसे पहले तो ये। अब वो चाहे मटेरियल हो सकता है या फिर लेबर हो सकता है या फिर ओवरहेड हो सकता है, एज पर दी क्वेश्चन कुछ भी दिया जा सकता है, ठीक है। सच फैक्टर, अब वो फैक्टर क्या कहलाएगा, such factor of production which is limited in question, ठीक है, which is limited, such factor of production which is limited, जो कि लिमिटेड होगा इन द क्वेश्चन, क्वेश्चन में, is called the key factor और LIMITING FACTOR। से आपका मटेरियल को लेकर लिमिटेड दिखाया गया है तो आपका मटेरियल Key factor हो जाएगा। से आपका लेबर को लेकर शो हो रहा है तो आपका Key factor क्या होगा, लेबर होगा। ऑलराइट, ये तो समझ में आ गया हमें, लेकिन हम किस तरीके से न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे? क्या थ्योरी इतना ही है? बिल्कुल सही कहा, इतना ही है। आप लोग ऊपर की जो तीन चार लाइनें लिखी थी या फिर ये लिखी हुई हैं, आप इस तरीके से एग्जाम में लिख कर आ सकते हो कि भाई Key factor ये है, और ज़्यादा से ज़्यादा आप एक एग्जाम्पल दे सकते हो बहुत ही अच्छे से, परफॉर्मेंस आपकी अच्छी होनी चाहिए। ओके, तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि सिर्फ जो है CONTRIBUTION निकालने से काम नहीं चलेगा, आपको LIMITING FACTOR भी देखना होगा। तो चलो जी आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। जैसे कि हमने CONTRIBUTION वाली वीडियो में देखा, क्या देखा था आप लोगों ने CONTRIBUTION वाली वीडियो में कि भाई देखो सेल जो है हमारी प्रोडक्ट ए की हंड्रेड रुपीज़ है, बी की टू हंड्रेड है, सी की थ्री हंड्रेड है। वेरिएबल कॉस्ट हमारे पास फिफ्टी आया था, हंड्रेड आया था, इसके लिए वन फिफ्टी आया था। CONTRIBUTION की बात की जाए तो ए के लिए फिफ्टी, बी के लिए हंड्रेड एंड सी के लिए वन फिफ्टी। तो इससे हमने पता लगाया कि in the above example one can say that C is more profitable because it has more contribution. ठीक है, ओके। तो अब LIMITING FACTOR ने क्या कहा, सिर्फ ये पता करने से नहीं होगा, जो फैक्टर लिमिटेड है उसके बारे में जानकारी लो, उसके बाद आप प्रॉफिटेबिलिटी बताओगे। अब देखो होता क्या है, अगर ऐसा हुआ ना तो सी नहीं होगा, फिर, फिर तो कोई और ही निकल कर आएगा, क्या पता ए निकल कर आ जाए। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट, विद एग्जाम्पल समझने वाले हैं। एग्जाम में जैसे न्यूमेरिकल पूछा जाता है वो हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो देखो प्रोडक्ट ए है हमारे पास और प्रोडक्ट बी है।
रुपीज़ में वैल्यूज़ दे रखी हैं। डायरेक्ट मटेरियल डीएम हो गया at the rate twenty rupees पर के जी है, और कितने कॉस्ट लग रहा है टोटल एट्टी, यहाँ थ्री ट्वेंटी। यहाँ पर डायरेक्ट लेबर है ten rupees per hour, hundred rupees लग रहा है टोटल, और यहाँ टू हंड्रेड। वेरिएबल ओवरहेड हमारा forty and eighty, selling price हमारा फोर हंड्रेड और बी को बेचने पर थाउजेंड रुपीज़ होता है। ओके, तो बहुत ही सिंपल है, क्या करना होता है, अगर मैं सिर्फ Contribution की बात करूँ तो आप क्या करते हो, सेलिंग प्राइस लेते हो। ये रहा ए प्रोडक्ट और ये रहा बी, यहाँ से सॉल्यूशन स्टार्ट है। तो ए के लिए मैं अगर सेलिंग प्राइस लूँ तो मेरे पास फोर हंड्रेड है, बी के लिए मेरे पास थाउजेंड रुपीज़ है। और फिर क्या करोगे, लेस करोगे वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट है मेरे पास, देखो अब वेरिएबल कॉस्ट में क्या क्या आएगा, बहुत अच्छा है। देखो जी, डायरेक्ट मटेरियल हो गया, डायरेक्ट लेबर हो गया और वेरिएबल ओवरहेड हो गया। डायरेक्ट मटेरियल की बात की जाए तो यहाँ पर एटी है, यहाँ पर थ्री ट्वेंटी है, यहाँ पर हमारे पास देखो हंड्रेड है और यहाँ पर मेरे पास वेरिएबल ओवरहेड फोर्टी है, हंड्रेड एंड तो इन सबको लेकर मेरे पास वेरिएबल, वेरिएबल कितना आ जाता है, आप इसको प्लस कर लोगे, वेरिएबल निकल कर आ जाएगा यहाँ पर देखो one eighty and two twenty, all right, variable हो गया। यहाँ पर देखा जाए तो चार सौ और चार सौ दस हो गया हमारा। Contribution निकल कर आ जाता है हमारे पास। अगर मैं Contribution की बात करूँ तो आप क्या करोगे, sales minus variable, sales minus variable. तो Contribution यहाँ पर जो है हमारा आ जाता है वन एट्टी रुपीज़ और यहाँ पर आ जाता है हमारा फोर हंड्रेड। तो Contribution बेस पर देखा जाए तो B product is more profitable क्योंकि इसका Contribution ज़्यादा है। ओके, फुल समझ में आ गया। अब मैं बात करता हूँ कि अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है Key factor की जो लिमिटेशन यानी कि LIMITING FACTOR जो है हमारा, या Key factor जो है हमारा मटेरियल है, मटेरियल, तब आप प्रॉफिटेबिलिटी कैसे कैलकुलेट करोगे। देखो, देखो Key factor कैसे वर्क करता है, यहाँ पर मैं आप लोगों को समझाता हूँ कि यहाँ पर Contribution जो है वन एटी का है, यहाँ पर फोर हंड्रेड का है। तो मैं चाहूँ तो आपको डायरेक्टली प्रॉफिटेबिलिटी का फॉर्मूला बना के यानी कि Contribution अपॉन Key factor कर देना, हो गया आप लोगों का आंसर। लेकिन हमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट को समझना। कॉन्सेप्ट अगर एक बार समझ में आ जाता है तो सारी बातें क्लियर हो जाती हैं, ठीक है। अब अगर हमें चाय बनाने में यही नहीं पता हो कि इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या डलते हैं, तो चाय क्या बनेगी, हम तो पानी उबाल कर रख देंगे, ठीक है। तो उसी तरीके से कॉन्सेप्ट के बारे में भी जानकारी लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखो होता क्या है एक्चुअली में कि मैंने कहा Contribution 180 आया है इसके लिए प्रोडक्ट ए के लिए, एंड बी के लिए 400 आया है Contribution. ऑल राइट, बात करता हूँ मैं कि LIMITING FACTOR को लेकर किस तरीके से प्रॉफिटेबिलिटी आप निकालोगे। तो सबसे पहले अगर मैं ए की बात करूँ, ए का जो Contribution आया है हमारे पास, देखो मैं बैक से लिख लेता हूँ, ए का जो Contribution आया वो 180 आया है और हमारा जो बी के लिए Contribution आया है वो 400 आया है। ऑल राइट, बिल्कुल सही कहा। मेरी बात को समझना, मेरी बात को समझना क्या कहना चाहता हूँ। यहाँ पर आपने ए के लिए जो यूज़ किया है, देखो 80 रुपये लगाए हैं, कितने रुपये लगाए हैं, 80 रुपीज़ लगाए हैं, 80 रुपीज़ लगाए हैं टोटल में। तो कितने केजी मटेरियल यूज़ हुआ होगा, हंड्रेड रुपीज़ पर केजी है, तो यहाँ इसको कट कर दोगे तो यानी कि हमने 4 केजी का मटेरियल जो है वो यूज़ किया है। वहीं बी के लिए देखा जाए तो 320 रुपीज़ का टोटल खर्चा है और 20 रुपये कॉस्ट है। यहाँ पर मैं अगर कट करता हूँ तो 16 केजी, 16 केजी जो है मैंने मटेरियल यूज़ किया है। तो अब एक बात बताना कि 4 केजी जो है यानी कि लिमिटेशन है हमारे कितनी, 4 केजी ए के लिए एंड बी के लिए 16 केजी। ये देखना होगा हमें। तो 180 डिवाइडेड बाय 4 एंड 400 डिवाइडेड बाय 16, तो ये हमारे पास आ जाता है, देखो कितना ये कट जाएगा, फोर टू, अ, फोर फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा एंड फोर फाइव जा twenty, forty five for A product के लिए। एंड यहाँ पर देखो ये भी कट जाएगा, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू एंड सिक्सटीन फाइव जा एट, यहाँ ट्वेंटी फाइव आ गया। तो forty five and twenty five which is more, the product is more profitable than B. हुई ना बात समझ में आया ना कुछ? देखो सारे डाउट्स क्लियर होने चाहिए आप लोगों के, तभी मज़ा आएगा पढ़ने में। मैंने कहा कि Contribution को लेकर हम ये पता करते हैं कि जिसका Contribution है ज़्यादा वो प्रॉफिटेबल है, लेकिन अगर इनपुट फैक्टर की लिमिटेशन हो तब कैसे पता लगाएंगे? इस तरीके से पता लगाओगे आप, ठीक है। अब यहाँ तो मैंने मटेरियल ले लिया था Key factor, अगर मैं लेबर Key factor लूँ तो सेम उसी तरीके से करोगे आप, ठीक है। बस आपको क्या करना है यहाँ पर, यानी कि जो आपने 4 लिया था अब वो क्या लोगे आप, यहाँ देखो यहाँ पर निकाल लोगे 10 और यहाँ पर जब डिवाइड करो 20 आ जाएगा, उससे डिवाइड कर दो, that's it. Overhead के लिए पूछा जाए ओवरहेड के लिए कर दोगे।
और देखो सिंपल सी बात ये कहना चाहता हूँ मैं, वीडियो को एंड करना चाहता हूँ, ठीक है। और अगर आप लोगों को कोई डाउट है लेबर को लेकर कि लेबर से किस तरीके से निकालना है, वेरिएबल ओवरहेड से किस तरीके से निकालना है, कमेंट में ज़रूर बताओ मुझे, मैं आप लोग के लिए एक वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा और एक न्यूमेरिकल नहीं दो तीन न्यूमेरिकल के साथ आप लोग को समझा दूंगा, बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो गाइस कैसी लगी वीडियो आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और मेरा पर्पस जो है यही है कि आप लोग को छोटा से छोटा कॉन्सेप्ट दिया जाए और छोटे टाइम में दिया जाए, जिससे कि आप कहीं भी ट्रैवल भी कर रहे हो तो ये छोटे टाइम को लेकर आप एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर सको, ठीक है। तो ये पर्पस भी मेरा पूरा हो जाएगा कि आपके एग्ज़ाम में अच्छे स्कोर भी कर पाओगे, ये आपके लिए अच्छा रहेगा, थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल, राइट। तो गाइज़ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो अगर पसंद आ रही है तो दोस्तों तक फैला दो, आप लोग शेयर कर दो। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, all the best. And other video की जो लिंक है ना वो सारी की सारी डिस्क्रिप्शन में दी गई है, उसे ज़रूर देख लेना। तब तक के लिए बाय बाय।